सोना चांदी, तांबा या स्टील के बर्तन में न लगाएं भोग, नवरात्रि में इस पात्र का करें इस्तेमाल, देवी होंगी प्रसन्न। ज्योतिषाचार्य ने बताया कि नवरात्रि के दिनों में माता दुर्गा को सोने, चांदी, तांबा, स्टील आदि धातु के पात्र में भोग बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। देवी को भोग के लिए चैत्र नवरात्रि की शुरुआत 9 अप्रैल से होने जा रही है। इस दौरान माता दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। चैत्र नवरात्रि की खरीदारी के लिए बाजारों में भी भीड़ उमड़ रही है। पूजन सामग्री, श्रृंगार का सामान, चुनरी आदि खूब खरीदी जा रही हैं। वहीं चैत्र नवरात्रि में माता दुर्गा की पूजा का जितना महत्व है, उतना ही महत्व भोग का भी है। भोग लगाने के लिए बर्तनों की जानकारी भी होना जरूरी है। कई बार हम अनजाने में ये गलती कर बैठते हैं। भोग के बर्तनों का रखिए ध्यान। ज्योतिषाचार्य रघुनाथ प्रसाद शास्त्री ने बताया कि नवरात्रि में माता के पूजन के साथ उन्हें प्रसाद भी चढ़ाया जाता है, जिसे भोग कहते हैं। सभी बर्तनों में माता को भोग नहीं लगाया जा सकता है। माता दुर्गा को भोग लगाने के लिए विशेष धातु या पात्र होना आवश्यक है। इससे माता दुर्गा प्रसन्न होती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। नवरात्रि के दिनों में माता दुर्गा को सोने, चांदी, तांबा, स्टील आदि धातु के पात्र में भोग बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। पीतल या मिट्टी के पात्र में ही माता दुर्गा को भोग लगाना चाहिए, जो बेहद शुभ माना जाता है। वहीं पूजा की समाप्ति के बाद भोग को तुरंत ग्रहण कर लेना चाहिए। लोगों में बांटना भी चाहिए। देवी देवताओं के पास ज्यादा देर भोग रखने से नकारात्मक ऊर्जा का विस्तार होने लगता है। भोग के नए बर्तन लाना चाहिए या पुराने? ज्योतिषाचार्य ने बताया कि भोग लगाने के लिए पीतल या मिट्टी के पात्र होना आवश्यक है। पुराने पीतल के बर्तन में भी भोग लगाया जा सकता है, लेकिन वह गंदा और टूटा ना हो। अगर पीतल का बर्तन टूट गया है तो बाजार से नया खरीद कर ही माता को भोग लगाएं। इससे अच्छा नए मिट्टी के बर्तन में माता को भोग लगाएं। मिट्टी के बर्तन सभी पात्रों में सबसे शुभ माने जाते हैं। रिपोर्ट RPS समाचार।